ओम साई राम नमस्कार मैं हूँ साई पूजा साई पूजा चैनल पर आप सभी भक्तों का तहे दिल से स्वागत है अभिनंदन है और ढेर सारा प्यार श्री साईं बाबा का आशीर्वाद। तो आज हम चलते हैं एक बहुत प्यारे से अनुभव के साथ जो कि आप सुनेंगे तो कहेंगे वाह बाबा की लीला क्या है क्या ऐसे बाबा ऐसे भी कर देते हैं बाबा ऐसे भी कर देते हैं। बाबा हर एक भक्त के पीछे अपना हाथ कैसे रखते हैं उनको आशीर्वाद कैसे देते हैं उनकी उनके जीवन में बाबा का महत्व क्या है? तो चलते हैं जानते हैं। एक भक्त हैं जो कि लखनऊ रायबरेली से जुड़ रही हैं। आपका नाम बताएँ।
अंजलि ठाकुर।
अंजलि ठाकुर।
अंजलि ठाकुर।
अंजलि ठाकुर जी बाबा से कितने वर्ष हो गए आपको बाबा से जुड़े हुए?
दस साल। दस साल से मैं प्रॉपर बाबा से जुड़ी हूँ और बाबा ने बहुत बहुत चमत्कार किए मुझ पे। मतलब हम कुछ भी नहीं थे। मतलब बहुत गरीब थे। घर भी नहीं था हमारे पास रहने के लिए।
हम्म,
मतलब ऐसा घर था कि बारिश होती थी तो खाना नहीं बनता था।
अच्छा। ये पकड़िए हाँ। चलिए बताते जाइए आप।
बारिश होती थी तो खाना नहीं बनता था।
हम्म
बच्चों को लेके हम बैठ जाते थे। हस्बैंड हमारे गाड़ी चलाते हैं।
हम्म
दूसरे की गाड़ी चलाते थे।
हम्म
पार्टनरशिप में लिए थे मतलब हमारा कुछ नहीं लगा था।
हम्म
लेकिन एक थे जिन्होंने गाड़ी दिया बोलेरो मेरे हस्बैंड चलाते थे।
हम्म।
बार
मतलब अपने पास से फ्री ऑफ़ कॉस्ट मतलब ऐसे ही दे दी चलाने के लिए गरीबी देखकर।
हाँ चलाने के लिए। हाँ गरीबी देखकर तो बारिश होती तो ये कॉल करते घर पे क्या हो रहा है? तो ऐसा होता था कि मतलब पक्का कच्चा घर होता ना गाँव में कैसा, वैसा मिट्टी का घर था।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा छप्पड़ पे रखा था, पानी हो तो बारिश होती तो घर में खाना नहीं बनता क्योंकि सारा घर पूरा भर जाता था बारिश पानी से।
हम्म हम्म।
तो बच्चों को लेकर के मैं बैठ जाती एक साइड में, यहाँ तक कि हमारे छत सर से भी ऊपर से सर पे मेरे बच्चों के मेरे पानी गिरता। ये कॉल करते क्या हो रहा है? तो बोलती बस खाना नहीं बना, बच्चों को लेके बैठे हैं। फिर कुछ दिन बाद ऐसे ही चलता रहा। फिर उसने, जिसने मेरे हस्बैंड को गाड़ी दी थी, उसने गाड़ी ले ली। हाँ उसने बुलाया बहाने से हस्बैंड को मेरे अपने घर पे और गाड़ी की चाबी उसने ले ली।
अच्छा अच्छा।
तो मेरे हस्बैंड बोले कि मतलब ऐसे क्या, फिर हम क्या करेंगे?
अच्छा।
अब बेरोज़गार हो गए तो हमारे पास कुछ भी नहीं, आप घर तक तो हमें छोड़ सकते हो। तो बोला, नहीं नहीं, मेरी गाड़ी है, मैंने ले लिया, आप कैसे भी जाओ। तो मेरे हस्बैंड ने जो है एक अपने फ्रेंड को कॉल किया, वो आया, लेके गया, घर पे आ गए।
हम्म
मेरे बच्चे बोले, पापा गाड़ी तो बोले कि जिसका था बेटा ले लिए। मेरे बच्चे बहुत रोए, मेरे तीन बेटियाँ हैं, कॉलेज जाना बंद कर दिया कि लोग लोग कॉलेज में ताना देते थे कि तुम्हारे पापा तो गाड़ी ले ले, अब क्या करोगे, क्या होगा तुम लोगों का।
हम्म हम्म
मेरे बच्चे बहुत रोए, कम से कम चार पाँच दिन तो हम लोगों ने खाना नहीं खाया।
हम्म
फिर उसके बाद मेरा मायका यहाँ मुंबई, तो मम्मी मेरी आ रही थी मुंबई तो मेरे हस्बैंड से मैंने बोला जाओ मम्मी को छोड़ के आओ।
अच्छा।
तो बोले तुम लोग उस दिन बहुत बहुत बारिश हुई थी। तो हमने कहा कोई नहीं है सब बाबा के सहारे हैं आप जाओ। और जाना तो SHIRDI जाना मम्मी को छोड़ के वहाँ मुंबई SHIRDI दर्शन करने ज़रूर जाना।
हम्म। हम्म।
ये SHIRDI आए मम्मी को छोड़े मुंबई आए SHIRDI आए बाबा के दर्शन किए अर्जी लगाए कि बाबा मुझे जो गाड़ी मैं चला रहा था वैसी ही गाड़ी मुझे चाहिए।
हम्म। हम्म।
ऐसा अर्जी लगा के यहाँ से गए।
हम्म।
यहाँ से जाने के बाद पंद्रह दिन भी नहीं हुए पंद्रह दिन भी नहीं हुए मेरे नाम की बोलेरो गाड़ी मेरे दरवाजे खड़ी हो गई।
हम्म।
ये नहीं पता ना हमारे तो सोचो इतनी गरीबी थी जब घर नहीं था तो पैसे कहाँ से आते।
हम्म।
लेकिन बाबा की ऐसी कृपा हुई कैसे भी करके। अब ये मैं नहीं बता सकती मैं सोच ही नहीं सकती कि गाड़ी मेरे मेरे नाम की मेरे दरवाजे खड़ी हो गई। बोलेरो बोलेरो
बोलेरो जबकि कितना उस समय उसकी प्राइस क्या होगा लगभग?
सात लाख सात लाख उसके प्राइस था तब 2014 में।
7 लाख। जहाँ सात सौ भी नहीं, सात जहाँ सात सौ सात रुपया भी नहीं, सात सौ भी नहीं, वहाँ 7 लाख की गाड़ी।
हाँ वहाँ सात लाख की गाड़ी ये
5 सितंबर 2014।
2014 मेरे दरवाजे मेरे नाम की बोलेरो खड़ी हो गई।
हम्म। हम्म।
इतना मतलब अब मैं क्या बताऊँ कैसे बाबा ने किया क्या किया कैसे चमत्कार किया। मतलब इतना खुशी इतना खुशी मेरे बच्चे हम लोग सब लोग इतना मतलब कि बाबा हमारे दरवाजे गाड़ी आके खड़ी हो गई।
अ, बेटी आपकी रो रही है शायद, ये आपकी बेटी है ना?
हाँ जी ये मेरी बड़ी बेटी है देखो।
अ, ये रो रही है ये चमत्कार सुन के, बाप आपके बाबा का प्यार सुन के।
हाँ ये हाँ ये मेरी बेटी मेरे बा, बाबा का इतनी बड़ी भक्त है इतनी बड़ी कि मतलब हम लोग भी इसके आगे कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
इतनी भक्त बड़ी भक्त मतलब मेरे तीनों बच्चे मेरे हस्बैंड हम लोग बाबा का नाम लेके उठते हैं सोते हैं जगते हैं मतलब हर चीज़ में हमारे बाबा हैं बाबा। फिर उसके बाद गाड़ी आने के तीन चार साल बाद घर हमारे पास जो घर नहीं था इतना आलीशान मकान बाबा ने दिया इतना आलीशान मकान लोग आते हैं देखने।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये मकान कहाँ से आ गया? सोचो क्या गाड़ी चला के हम घर बनवा लेंगे?
हम्म।
लेकिन बाबा का चमत्कार है मैंने किसी से कुछ नहीं लिया पैसा नहीं लिया कुछ लेकिन बस जैसे ही घर का नाम लिया कि घर बनना है बाबा से यही कि बाबा बेटियाँ बड़ी हो रही हैं अब एक घर चाहिए। कोई आता तो लोग घर देखते हैं मतलब उल्टी सीधी तो बाबा एक एक छत दे दीजिए मंदिर जाते तो ऐसा देखते मंदिर बाबा का तो अपने मन में सोचते काश बाबा हमारा भी घर होता आपके जैसा बड़ा।
हम्म। हम्म।
अब मतलब ये तो था ही कि बाबा बोलने में क्या जाता है बाबा तो सुनेंगे ही।
हम्म। हम्म।
फिर ऐसा मकान दिया बाबा ने कि आज लोग देखते हैं।
अच्छा।
हाँ इतना अच्छा मकान। और हमको वही मैंने कहा ना कि मैं अपने शब्दों से बयां नहीं कर सकती कि मैं क्या बताऊँ कि कैसे आया कैसे हुआ। सोचती हूँ तो कहती हूँ कैसे हो गया कहाँ से आया पैसा कैसे बन गया। जहाँ मतलब हमारी ये इतनी हैसियत नहीं थी एक रूम नहीं था।
बैठते थे, पूरा घर टपकता था पानी से। आज वहाँ इतना बड़ा मकान, बारिश होती है, बच्चे इतने खुश होते हैं, मम्मी कभी बारिश होती थी, हम लोग किस पोजीशन में, किस उसमें रहते थे, घर पे खाना नहीं बनता था, नमक रोटी खाते थे। आज देखो बारिश हो रही है, बाबा इतना बड़ा छत दिए कि देखते हैं हम लोग कि हाँ बारिश हो रही है, खुश होते हैं कि बारिश हो रही। एक टाइम ऐसा था तो हाथ पैर जोड़ते थे, बाबा बारिश ना हो।
लोगों की जो प्रतिक्रिया होती हैं जब आप परेशान होते हो तो वो प्रतिक्रिया क्या थी?
सुनो, आज जब बाबा ने, अरे आज जब बाबा ने हमको इतना कुछ दिया तो हमारे ही पड़े पड़ोस के लोग, हमारे ही रिश्तेदार जो हैं, वो उन लोगों ने हमसे बात करना छोड़ दिया।
अच्छा।
हमारे आजू बाजू के लोगों ने हमसे इतना मतलब इतना जलन रख रहे हैं कि उनको ये घर कैसे बन गया। किसी की अच्छी थिंकिंग है, किसी की बुरी थिंकिंग है, सोचो, सोचने वाला तो कोई कुछ भी सोचे,
वो कहते हैं पुराने घर वाले इनको कहीं से धन मिल गया।
हम्म।
उससे हमें मतलब नहीं है। बस हमें तो जो भी पूछता हम यही कहते बस मेरे बाबा की कृपा है।
जब बुरे दिन थे तब आपके लोग
किसी ने नहीं पूछा, किसी ने नहीं पूछा कि तुमने खाया या नहीं खाया, बारिश हो रही है चलो मेरे घर बैठ जाओ, चलो मेरे घर बच्चों को सुला दो, बेटियां बड़ी हैं, कोई नहीं। आज कोई नहीं, कोई नहीं।
कोई नाते रिश्तेदार नहीं।
फ़ोन करते तो कोई फ़ोन ना उठाता।
और आज आज वही लोग आपके पीछे हैं?
आज आज वही लोग पीछे आगे नहीं आते हैं।
अच्छा, जलन में।
जलन में कि कैसे हो गया, कैसे हो गया, अरे इतना पैसा कहाँ से आ गया, इतना गरीब ये लोग, इतना कैसे, अरे सब बाबा का चमत्कार, भाई बाबा को बहुत मानते हैं लोग। कुछ लोग ये भी कहते हैं तो हम तो कहते हैं हाँ बस बाबा का चमत्कार है।
हमारे यहाँ एक दिल्ली गाँव है, वहाँ पर एक पांडे जी हैं, वो बाबा जी का बहुत अच्छा मंदिर बनवाए हैं, बहुत विशाल मंदिर बना हुआ है।
जी। हम्म। अच्छा।
तो हम लोग दस साल से एक बार दर्शन करने शंकर जी का जा रहे थे मंदिर।
अच्छा। हम्म।
हमारी सास जी थी, बोली भैया चल के दर्शन कराओ चल के। तो रास्ते में एक लेडीज़ मिली हमें, एक औरत, माता जी उन्हें बोली कि यहीं पास में चले जाइए, यहाँ पर एक साईं साईं बाबा का बहुत बढ़िया मंदिर बना हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग चले गए सब पूरा परिवार लेकर के वहीं मंदिर में पुजारी मिले।
हम्म।
उन्होंने बताया कि हर बृहस्पतिवार को लखनऊ से एक अंकल आते हैं, पांडे जी, जिन्होंने मंदिर बनवाया है।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग जिस दिन गए थे उस दिन मंगलवार का दिन था, तो उसी दिन से गए।
हम्म।
फिर बुधवार पड़ा दूसरे दिन, बृहस्पतिवार को बारिश होने लगी तो हम लोग नहीं पहुंच पाए।
हम्म।
फिर अगले बृहस्पतिवार को हम लोग पहुंचे। बस तभी से हम लोग वहीं दिल्ली में हर बृहस्पतिवार पूरा परिवार लेकर के और कम से कम दस साल में एक हज़ार लोगों को निःशुल्क दर्शन हम लोगों ने करवाया वहीं पर।
उसी गाड़ी से जो जो, जो बाबा ने दी है।
कभी किसी से किराया नहीं लेते थे, आ, आज भी किराया नहीं लेते हैं।
क्या बात है। क्या बात है।
बृहस्पतिवार के दिन अगर कोई हमको दस लाख भी दे, बोले बुकिंग में लेके हमको चलिए, तो हम नहीं जाते थे। फिर अंकल ने हमको समझाया कि बाबा ये नहीं कहते कि अपना नुकसान करके हमारे दरबार में आओ, वो कहते हैं पहले अपनी रोजी देखो और वहीं से हमारा नाम ले लिया करो।
हम्म।
लेकिन फिर भी हम हर बृहस्पतिवार को अपना पूरा फैमिली लेकर के और जो लोग भी जाते हैं निःशुल्क दर्शन करवाते हैं, पानी भी पिलवाते हैं, नाश्ता भी करवाते हैं, पैसा किसी से नहीं लेते आज भी।
क्या बात है।
हर बृहस्पति चार मई को विशाल भंडारा भी होता है।
अच्छा।
इस बार वहाँ का भंडारा ग्यारह मई को होगा और हम लोग इसीलिए मई के पहले आ जाते हैं, यहाँ से वस्त्र लेकर के जाते हैं। तो अंकल से हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि अंकल जो वस्त्र लेके आएँ, बाबा जी को वही पहनाना। बाकी अंकल तो बहुत गरीब थे, लेकिन आज के तारीख में अंकल जी बहुत बड़े आदमी हैं और बहुत मानते हैं। कोई भी चला जाए उनके मंदिर में सबको बिठाते हैं, सबके साथ में बराबर में बैठते हैं वो।
क्या बात।
वो अपनी परिस्थिति बताने लगते हैं तो लोग उनकी परिस्थिति को सुन करके आँख से आँसू बंद नहीं होते। हम लोग भी बैठते हैं और बोलते बस बाबा का ध्यान रखिए केवल कर दिए।
आज उनकी वो हैसियत है कि 200 ट्रक।
आज 200 से ऊपर करीब 300 ट्रक हैं उनके पास और 100 लग्जरी गाड़ियाँ उनके पास हैं, फिर भी हम लोगों के पास में बराबर बैठते हैं और बहुत मानते हैं।
और कम से कम साल में सात बार,
हम्म।
अब सात बार दिल्ली आते हैं, अरे सॉरी यहाँ SHIRDI आते हैं, लखनऊ से, रायबरेली से सात बार हम साल में सात बार बाबा के दर्शन करने आते हैं।
फैमिली हमारी आती है।
लोग यहाँ एक दिन दो दिन रहते हैं, हम दस दस दिन रहते हैं बाबा के दरबार में, दस दिन।
क्या बात।
अगर बाबा की मर्ज़ी ना हो तो हम यहाँ एक दिन नहीं रुक सकते।
बिल्कुल।
हाँ, बाबा का बुलावा आता है, हम आते हैं, चाहे जैसे आते हैं, आते हैं दस दिन पंद्रह दिन रुकते हैं।
क्या बात। लोगों को क्या संदेश देना चाहती हैं आप?
बस मैं लोगों को ये संदेश देना चाहती हूँ कि बाबा जो चमत्कार करते हैं वो किसी को मालूम नहीं पड़ सकता, कोई सोच भी नहीं सकता कि बाबा क्या क्या चमत्कार करते हैं। बस श्रद्धा और विश्वास इतना रखो, दुख हो या सुख हो, बस केवल बाबा ही बाबा, वही हम। मेरे मम्मी पापा तो नहीं है बस, लेकिन अगर आज मैं मुंबई में मेरा आना जाना यहाँ पे है तो केवल साईं बाबा वही हैं जिनकी जो मुझे बुलाते हैं और मैं यहाँ आती हूँ।
क्या बात।
हाँ, और यहाँ से मैं जो कि वस्त्र लेके जाती हूँ तो रायबरेली में शिवगढ़ गांव दिल्ली में बाबा का सेम जैसी मूर्ति है वैसी वहाँ पे भी है बाबा। यहाँ से लेके जाते हैं, वहाँ बाबा को पहनाते हैं हमेशा, चाहे जब आए।
बहुत बहुत अच्छी बात।
हाँ, जबकि अंकल कहते भी हैं कि लोग यहीं के हैं, इतने अमीर अमीर लोग हैं, आते हैं दिल्ली, यहाँ शिवगढ़, यहाँ SHIRDI आते हैं, सब दर्शन करके जाते हैं, लेकिन ऐसा किसी के मन में ये नहीं होता कि हाँ चलो बाबा को वस्त्र ले चलें या बाबा के लिए कुछ करें।
ये मूर्ति हमारे वहाँ की, ये हमारे वहाँ की जहाँ पर हम
अच्छा, तो ये हैं
हाँ, ये
जाते हैं।
बाबा।
ये हमारे दिल्ली की मूर्ति है, बाबा का स्थान है, विशाल मंदिर है।
सेम ऐसे ही बाबा हैं वहाँ पे।
क्या बात। चलिए, बाबा जैसा भाव रहा जिस जन का वैसा रूप हुआ मेरे।
हाँ। जी जी जी, हमें तो बहुत ही मतलब बहुत बहुत ही विश्वास है अपने बाबा पर। यहाँ तक कि एक बार अभी पिछली बार जब जनवरी में आए थे तो हम बाबा की जब आते हैं वस्त्र ले जाते हैं, बाबा की फ़ोटो ले जाते हैं, तस्वीर ले जाते हैं, तो जब यहाँ से लेके जाने लगे तो मतलब एकदम जैसे रोना जैसा है कि लड़की मायके से जाती है तो रोना आता है।
हम्म।
तो अब मम्मी पापा तो है नहीं, जब मैं यहाँ से जाती हूँ तो मुझे लगता है कि हाँ मैं अपने मायके से जा रही हूँ, तो मैं इतना कहती हूँ बाबा आप मेरे साथ चलिए, जब वहाँ से आती हूँ तब भी कहती हूँ, यहाँ से जाती हूँ तब भी। तो वो मूर्ति जो है मैं लेके गई, जब लखनऊ पहुँची, ये मुझे लेने आए, होटल में गए, खाना वाना खाए, क्योंकि रात में पहुँची थी मैं।
क्या बात
घर गए, ऐसे बाबा का फ़ोटो जो है मंदिर में ले जाके रख दिए और सो गए। जब रात में दो बजा तो मुझे ऐसा लगा कि बाबा मेरे सर के पास आके खड़े हैं और मुझे जगा रहे हैं। कह रहे हैं, मुझे लेके तो वहाँ से आई और खुद खा के सो गई, मुझे तुमने कुछ नहीं खिलाया। जब मेरी नींद खुली तो देखे रहा घड़ी में दो बज रहा है। सब बच्चे सो रहे थे, ये सो रहे थे, गए इनके पास हमने जगह, हमने कहा अब रोने के सिवा मेरे मुँह से कुछ आवाज़ नहीं निकल रही है। तो ये कह रहे हैं क्या हुआ क्या हुआ, कुछ बोलोगी? हम कह रहे हैं हमसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई। बोले क्या हुआ? मैं बोली देखो वहाँ से आते समय मैंने बाबा से बोला बाबा मेरे साथ चलो, बाबा को लेके आ गई, मैं तो खा ली लेकिन बाबा को मैंने कुछ खिलाया नहीं, ये हमसे गलती हुई। भाग के गए किचन के अंदर, देखे कटोरी गिलास लिया, देखे मतलब कुछ किचन में था नहीं क्योंकि सब होटल में खा के आए थे। फ्रिज खोला, उसमें रसगुल्ले रखे हुए थे। गए बाबा के मंदिर पर रखे, पानी रखे और खूब रोए कि बाबा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। फिर उसके बाद मैंने दूध लिया, दूध लेके गए, मैंने चम्मच में लगा के ऐसे बाबा के मुँह के पास, बाबा आप दूध पी लीजिएगा, मुझे माफ़ कर दीजिए। ऐसे ही मैंने चम्मच लगाया ही रहा बाबा के मुँह पास, चम्मच से दूध ख़त्म हो गया। फिर मैंने सोचा कि हो सकता है नीचे दूध टपक गया हो, इसलिए चम्मच से दूध ख़त्म हो गया। तो फिर मैंने वैसे ही दोबारा किया, फिर देखा फिर दूध ख़त्म हो गया। फिर मैं मतलब जैसा नहीं कि एक मन में मतलब घबराहट से होने लगी, जैसा वो होने लगा, तो मैं गई इनको बुला के लेके आई। मैं बोली वो, वो देखो ऐसा मैंने किया, चलो आप देखो कहीं दूध तो नहीं नीचे गिर गया। तो बोले अच्छा चलो करो। तो मैंने फिर चम्मच में दूध लिया, तो ये ऐसे नीचे देख रहे थे, बोले नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है। फिर से चम्मच से दूध ख़त्म हो गया। ये चमत्कार है मेरे बाबा का, बहुत चमत्कार है।
क्या बात है, जैसा भाव रहा जी मन का वैसा रूप हुआ मेरे।
हाँ, और बहुत चमत्कार है बाबा का, और बाबा मेरे साथ हैं मेरे।
अभी तो आप हो, अभी आप और एक चमत्कार अपने याद रखिएगा तो कल मैं वापस इंटरव्यू करूँगी, ठीक है?
बिल्कुल भी बहुत सारे चमत्कार हैं, बहुत सारे, मैंने कहा ना बता नहीं सकती हूँ।
तो ये इंटरव्यू इंटरव्यू कैसा लगा हमें ज़रूर बताएँ।
ओम साई राम।
Double nine one eight zero seven three eight four six eight double zero nine four zero two three zero seven पर हमें कांटेक्ट करें। जिनको भी बाबा का स्वरूप चाहिए वो भी कांटेक्ट कर सकते हैं, होटल एंड टिकट्स के लिए भी। और ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कैसा लगा अनुभव। ओम साई राम, जय साई राम।